सुप्रभात बच्चों, आज हम कक्षा छठी विषय हिंदी व्याकरण, पाठ तेरह, अविकारी शब्द, पुस्तक गुलमोहर हिंदी व्याकरण, व्याख्यान एक। बच्चों, आज हम गुलमोहर हिंदी व्याकरण से पाठ तेरह अविकारी शब्द पढ़ेंगे। अविकारी शब्द यानी अव्यय। जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक, काल के कारण कोई बदलाव नहीं आता, उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। तो देखिए आगे, अव्यय तथा अविकारी शब्द। अव्यय शब्द ए जमा व्यय से मिलकर बना है, जिसका अर्थ है जिसका कुछ भी व्यय न होता हो, अर्थात वह जैसा है वैसा ही बना रहता हो। वास्तव में वे अव्यय शब्द वाक्य में प्रयुक्त होते हैं तो इनका रूप नहीं बदलता या इनके रूप में किसी भी तरह का विकार नहीं आता। बच्चों, अव्यय शब्द अ जमा व्यय से मिलकर बना है, जिसका अर्थ है जिसका कुछ भी व्यय न होता हो, अर्थात खर्च न होता हो, जिसमें कुछ भी खर्च ना हो, अर्थात वह जैसा है वैसा ही बना रहता हो। वास्तव में अव्यय शब्द जब वाक्य में प्रयुक्त होते हैं तो इसका कोई रूप नहीं बदलता। तो इसकी जो परिभाषा होती है बच्चों, वो ये होती है कि अव्यय वे शब्द होते हैं जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक व काल के कारण कोई बदलाव नहीं आता है। तो इनमें बच्चों, वाक्य में जब हम इनको प्रयुक्त करते हैं तो इनमें किसी भी तरह का कोई विकार यानी बदलाव नहीं आता है। तो आगे देखिए, और ये जैसे हैं वैसे ही बने रहते हैं, जैसे बाहर, भीतर, आज, कल, यहाँ, वहाँ आदि शब्दों को जब भी वाक्यों में प्रयोग किया जाएगा, इनके रूपों में कोई परिवर्तन नहीं होगा।
बच्चों, अभी मैंने बताया कि अव्यय और अविकारी शब्दों में कोई बदलाव नहीं आता है। तो वे कौन कौन से शब्द होते हैं? जैसे बाहर, भीतर, आज, कल, यहाँ, वहाँ। ये ऐसे शब्द हैं, जब ये वाक्य में प्रयोग किए जाते हैं तो इनमें किसी भी तरह का कोई बदलाव ना लिंग के कारण, ना वचन के, ना काल के कारण, ना कारक के कारण इनमें कोई बदलाव नहीं आता है। तो उदाहरण देखिए बच्चों, जैसे एक बच्चा बाहर बैठा है, लड़की ने बाहर से आवाज़ दी, आप घर के बाहर पहुंचिए। नंबर दो, आज बारिश आएगी, कल से आज तक कोई नहीं आया, आपने आज क्या खाया? बच्चों, यहाँ मैंने कुछ वाक्य दिए हैं। उन वाक्यों के आधार पर मैं अभी आपको बताऊँगी कि इन शब्दों में कोई परिवर्तन नहीं आया और जिन शब्दों में कोई परिवर्तन नहीं आया, वे अव्यय और अविकारी शब्द होते हैं। जैसे, बच्चा बाहर बैठा है और लड़की ने बाहर से आवाज़ दी और आप घर के बाहर पहुंचिए। ये जो बाहर शब्द है, तीनों वाक्यों में एक ही समान है, इनका कोई रूप नहीं बदला। आगे है, आज बारिश आएगी। तो आज जो शब्द है, देखिए अगले वाक्यों में, आज बारिश आएगी, कल से आज तक कोई नहीं आया, आपने आज क्या खाया? ये जो आज शब्द है बेटा, इसमें कोई बदलाव नहीं आया। हमने तीन वाक्य प्रयोग करके दिखाए इसके। तो इसलिए जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक व काल के कारण कोई परिवर्तन नहीं आता है, उन्हें हम कहते हैं अविकारी शब्द। आगे देखिए अव्यय की परिभाषा। अव्यय की परिभाषा। अव्यय वे शब्द होते हैं जिनके रूप में लिंग, वचन, पुरुष, काल आदि के प्रभाव से कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो बच्चों, अव्यय वे शब्द होते हैं जिनके रूप में लिंग, वचन, पुरुष, काल आदि के प्रभाव से कोई परिवर्तन नहीं होता है। बाहर, अंदर, आगे, पीछे, ऊपर, नीचे, यहाँ, वहाँ, ये सभी शब्द क्या हैं? अव्यय शब्द। तो अब हम पढ़ेंगे अव्यय के भेद। अव्यय के पाँच भेद हैं।
एक, क्रिया विशेषण। दो, संबंध बोधक। तीन, समुच्चय बोधक। चार, विस्मयादि बोधक। पाँच, निपात। तो बच्चों, अव्यय के ये पाँच भेद हैं। एक, क्रिया विशेषण। दो, संबंध बोधक। तीन, समुच्चय बोधक। चार, विस्मयादि बोधक और पाँच, निपात। तो बच्चों, आज हम क्रिया विशेषण, उसके भेद और अव्यय का एक और भेद है निपात, हम ये पढ़ेंगे। तो अब बारी आती है क्रिया विशेषण की। क्रिया विशेषण की परिभाषा। जिस तरह विशेषण शब्द संज्ञा तथा सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं, उसी तरह क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द क्रिया विशेषण कहे जाते हैं। उदाहरण एक, इतनी ज़ोर से मत चिल्लाओ। दो, मेरे घर आज कोई आने वाला है। तीन, वह उधर क्यों खड़ी है? चार, कम बोलोगे तो सुखी रहोगे। बच्चों, अब प्रश्न उठता है क्रिया विशेषण की परिभाषा का। तो जिस तरह विशेषण शब्द संज्ञा व सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं, उसी तरह क्रिया विशेषण शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं। तो इसकी परिभाषा है बच्चों, क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्रिया विशेषण कहते हैं। जो नीचे उदाहरण दिए हैं बच्चों, चार वाक्य दिए हैं, इनके आधार पर हम पता लगाएँगे क्रिया विशेषण शब्द किस प्रकार हैं। तो वाक्य है, इतनी ज़ोर से मत चिल्लाओ। अब चिल्लाओ, कैसे मत चिल्लाओ? ज़ोर से। मेरे घर आज कोई आने वाला है। कब कोई आने वाला है? आज। ये क्रिया विशेषण की परिभाषा है कि क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द। तो उसी प्रकार ज़ोर से और आज, ये क्रिया विशेषण शब्द है। वह उधर क्यों खड़ी है? तो वह कहाँ क्यों खड़ी है? तो कहाँ लगाकर प्रश्न किया। कम बोलोगे तो सुखी रहोगे। कितना बोलोगे तो सुखी रहोगे? कम बोलोगे। तो बच्चों, इस प्रकार ज़ोर से, आज, उधर और कम, ये चारों शब्द क्रिया की विशेषता बता रहे हैं। तो ये चारों शब्द हैं आपके क्रिया विशेषण शब्द। तो देखिए आगे, प्रस्तुत वाक्यों में आए ज़ोर से, आज, उधर, कम शब्द अपनी अपनी क्रियाओं की विशेषता बता रहे हैं।
क्रिया की विशेषता बताने के कारण ये शब्द क्रिया विशेषण कहलाते हैं। तो बच्चों, प्रस्तुत वाक्यों में ज़ोर से, आज, उधर, ये शब्द अपनी अपनी क्रियाओं की विशेषता बता रहे हैं और क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द क्रिया विशेषण होते हैं। तो इन चारों शब्दों के आधार पर हमें पता लगा कि कौन से शब्द क्रिया विशेषण हैं। देखो, ज़ोर से, आज, उधर और कम, ये सभी शब्द क्या हैं? क्रिया विशेषण। तो अब बारी आती है क्रिया विशेषण के भेदों की। क्रिया विशेषण के भेद। एक, स्थानवाचक क्रिया विशेषण। दो, कालवाचक क्रिया विशेषण। तीन, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। चार, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो बच्चों, स्थानवाचक, तो मैंने आज चार शब्द बताती हूँ आपको मैं, जिससे आपको पूरा क्रिया विशेषण और उसके भेदों का पता चल जाएगा। कब, कहाँ, कैसे, कितना। क्रिया विशेषण है बस इतना। यदि हम क्रिया से कहाँ शब्द लगाकर प्रश्न करें और उसका उत्तर मिले तो वो होता है स्थानवाचक। और यदि हम क्रिया से कब शब्द लगाकर प्रश्न करें और प्रश्न का उत्तर मिल जाए, उसे हम कहते हैं कालवाचक। और जिन क्रिया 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 से यदि हम कैसे शब्द लगाकर प्रश्न करें और प्रश्न का उत्तर मिल जाए, उसे कहते हैं रीतिवाचक। परिमाणवाचक। यदि हम क्रिया से कितना शब्द लगाकर प्रश्न करें और प्रश्न का उत्तर मिल जाए, उसे कहते हैं परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो सबसे पहले बारी आती है स्थानवाचक क्रिया विशेषण की। स्थानवाचक क्रिया विशेषण। जिन क्रिया विशेषण शब्दों से यह पता चलता है कि क्रिया कहाँ या किस स्थान पर घटित हुई है, वे क्रिया विशेषण शब्द स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे यहाँ, वहाँ, ऊपर, नीचे, इधर, उधर, बाहर, भीतर, निकट आदि। तो उदाहरण एक, वहाँ कभी मत जाना। दो, उस लड़के से दूर रहना। तीन, तुम कमरे के भीतर क्या कर रहे हो?
चार, मैं नीचे जा रहा हूँ। तो बच्चों, अभी मैंने आपको बताया कि जिन क्रिया विशेषण शब्दों से यह पता चले कि क्रिया कहाँ या किस स्थान पर घटित हुई तो उन्हें कहते हैं हम स्थानवाचक क्रिया विशेषण शब्द। शब्द होते हैं ज़्यादातर यहाँ, वहाँ, ऊपर, नीचे, इधर, उधर, बाहर, भीतर, निकट आदि। तो वाक्य है, वहाँ कभी मत जाना। तो कहाँ कभी मत जाना? वहाँ। तो कहाँ शब्द लगाया हमने? उस लड़के से दूर रहना। उस लड़के से कहाँ रहना? दूर रहना। तुम कमरे के भीतर क्या कर रहे हो? तुम कमरे के कहाँ क्या कर रहे हो? भीतर। मैं नीचे जा रहा हूँ। मैं कहाँ जा रहा हूँ? नीचे जा रहा हूँ। तो कहाँ शब्द लगाकर जब हमने क्रिया से प्रश्न किया तो उन प्रश्नों का उत्तर हमें यहाँ मिला। तो उन्हें कहते हैं स्थानवाचक क्रिया विशेषण शब्द। तो अब बारी आती है कालवाचक की। कालवाचक क्रिया विशेषण। जिन क्रिया विशेषण शब्दों से क्रिया के घटित होने के समय के बारे में सूचना मिलती है, वे कालवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे सुबह, शाम, अक्सर, दिन भर, हमेशा, आजकल, रोज, प्रतिदिन, अभी, नित्य आदि। उदाहरण नंबर एक, वह यहाँ कभी कभी आता है। दो, वे लोग आज कहीं जा रहे हैं। तीन, यह वह तीन साल बाद लौटेगा। चार, मैं प्रतिदिन व्यायाम करता हूँ। तो बच्चों, जिन क्रिया विशेषण शब्दों से क्रिया के घटित होने के समय के बारे में सूचना मिलती है, वे कालवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे सुबह, शाम, अक्सर, दिन भर, हमेशा, आजकल, रोज, प्रतिदिन, अभी, नित्य, ये ऐसे शब्द हैं जिनमें हमें यह जानकारी मिलती है जिनसे कि क्रिया विशेषण कब घटित हुई, यानी क्रिया कब घटित हुई। तो उदाहरण है, वह यहाँ वह यहाँ कभी कभी आता है, तो वह कब कभी, वह यहाँ कब आता है? कभी कभी। वे लोग आज कहीं जा रहे हैं, वे लोग कब कहीं जा रहे हैं? आज। वह तीन साल बाद लौटेगा, वह कब लौटेगा?
तीन साल बाद। मैं प्रतिदिन मैं कब व्यायाम करता हूँ? प्रतिदिन। तो बच्चों, हमने कब शब्द लगाया क्रिया के साथ? तो प्रश्न किया तो इन प्रश्नों का उत्तर मिला। तो ये सभी होते हैं कालवाचक क्रिया विशेषण शब्द। ये हमें समय के बारे में सूचना देते हैं, जैसे कभी कभी आज, तीन साल बाद, प्रतिदिन, ये ऐसे शब्द हैं जो कालवाचक क्रिया विशेषण होते हैं। रीतिवाचक क्रिया विशेषण, जिन क्रिया विशेषण शब्दों से यह पता चलता है कि क्रिया किस तरह से या किस रीति से हुई है, वे रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे धीरे धीरे, जल्दी, तेज़ी से, अचानक, धीमे, ठीक से, अपने आप आदि। बच्चों, जिन क्रिया विशेषण शब्दों से हमें यह पता चलता है कि क्रिया किस ढंग से, किस तरीके से हुई, क्योंकि रीति का अर्थ होता है तरीके, ढंग, किस विधि से, तरीके से या ढंग से हुई, तो वे रीतिवाचक क्रिया विशेषण शब्द कहलाते हैं। जैसे धीरे, जल्दी, तेज़ी से, अचानक, धीमे, ठीक से और अपने आप, ये ऐसे शब्द हैं जिससे हमें क्रिया के किस तरीके से होती है उसका पता चलता है। तो उदाहरण देखिए बच्चों। उदाहरण नंबर एक, बारिश अचानक ही आ गई। दो, पुस्तकालय में धीरे बोलो। तीन, यहाँ रहना है तो ठीक से रहो। चार, मैं खाना स्वयं बनाता हूँ। बच्चों, ये चार वाक्य हैं जिसके आधार पर हमें पता चलता है कि ये क्रिया किस ढंग से हुई। देखिए, बारिश कैसे आ गई? अचानक आ गई। पुस्तकालय में कैसे बोलो? धीरे बोलो। यहाँ रहना है तो कैसे रहो? ठीक से। मैं खाना कैसे बनाता हूँ? स्वयं बनाता हूँ। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। जिन क्रिया विशेषण शब्दों से यह पता चलता है कि क्रिया किस मात्रा में घटित हुई है, वे परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे कम, ज़्यादा, अधिक, जितना, उतना, थोड़ी, बहुत आदि। उदाहरण एक, वह बहुत सोता है। दो, माताजी थोड़ी ही चल सकी। तीन, जितना नाराज़ रहोगे उतना ही मन दुखी होगा। तो बच्चों, जिन क्रिया विशेषण शब्दों से हमें क्रिया की मात्रा का पता चलता है और कितना शब्द लगाकर प्रश्न करना पड़ता है और प्रश्न का उत्तर मिलता है, तो वे कहलाते हैं क्रिया विशेषण। कौन से? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। उदाहरण देखिए, वह बहुत सोता है। वह कितना सोता है? बहुत। माताजी थोड़ी ही चल सकी, तो माताजी कितनी चल सकी? थोड़ी ही चल सकी। जितना नाराज़ रहोगे उतना ही मन दुखी होगा। कितना नाराज़ रहोगे उतना ही मन दुखी होगा, जितना नाराज़ रहोगे। तो इस प्रकार बच्चों, बहुत, थोड़ी ही और जितना, ये तीनों शब्द जो है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण के उदाहरण हैं। तो बच्चों, अब बारी आती है निपात की, क्योंकि ये थे चार भेद क्रिया विशेषण के और हम चारों ही भेद पढ़ चुके हैं। निपात वाक्य के विभिन्न पदों पर बल देने के लिए प्रयुक्त अव्यय निपात कहलाते हैं, जैसे तक, मत, हाँ, भी, केवल, जी, नहीं, न, काश। उदाहरण, तुम्हें आज रात रुकना ही पड़ेगा। तुमने तो हद कर दी। तो बच्चों, वाक्य में विभिन्न पदों पर, अलग-अलग पदों पर अधिक बल देने के लिए जिन अव्ययों का प्रयोग किया जाता है वे कहलाते हैं निपात, जैसे तक, मत, हाँ, भी, केवल, जी, नहीं, न और काश। ये किस लिए प्रयोग किए जाते हैं? वाक्य में कई पदों पर अधिक बल देने के लिए। जैसे तुम्हें आज रात रुकना ही पड़ेगा, हम ये भी कह सकते थे तुम्हें आज रात रुकना पड़ेगा, लेकिन ही लगाने के कारण उस पर अधिक बल दिया, तो तुम्हें आज रात रुकना ही पड़ेगा। तुमने तो हद कर दी, हम ये भी कह सकते थे तुमने हद कर दी, लेकिन तो लगाने पर हमने क्या किया, उस शब्द पर बल दिया, तो तुमने तो हद कर दी, तो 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 क्या है, निपात।
आगे देखिए उदाहरण नंबर एक, उसने मुझसे बात तक नहीं की। दो, अध्यापिका के आने भर की देरी थी। सब शांत हो गए। तीन, हमने ही यह कार्य पूरा किया है। चार, कल मेरा मित्र भी आएगा। उपर्युक्त वाक्यों में तक, भर, ही, भी आदि शब्द अर्थ को बल प्रदान कर रहे हैं। ये शब्द निपात कहलाते हैं। तो बच्चों, उसने मुझसे बात तक नहीं की, तब तक, सॉरी तक। अध्यापिका के आने भर की देरी थी, भर सब शांत हो गए। तो हमने ही यह कार्य पूरा किया ही। कल मेरा मित्र भी आएगा भी। तक, भर, ही, भी, ये ऐसे शब्द हैं, ये बल प्रदान कर रहे हैं। तो ये सभी शब्द निपात कहलाते हैं। तो बच्चों, अब हम करेंगे अभ्यास कार्य के प्रश्न। प्रश्न एक, क्रिया विशेषण के कितने भेद हैं? प्रत्येक के दो दो उदाहरण दीजिए। उत्तर, क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं। एक, कालवाचक। वह यहाँ कभी-कभी आता है। दो, वह दो दिन बाद लौटेगा। नंबर दो, स्थानवाचक। वहाँ कभी मत आना। नंबर दो, उस लड़के से दूर रहना। नंबर तीन, परिमाणवाचक। नंबर एक, वह बहुत सोता है। दो, माताजी थोड़ी ही चल सकी। नंबर चार, रीतिवाचक। बारिश अचानक ही आ गई। पुस्तकालय में धीरे बोलो।
तो बच्चों, क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं, कालवाचक, स्थानवाचक, परिमाणवाचक और रीतिवाचक। इन चारों भेदों के मैंने आपको दो दो उदाहरण भेजे हैं, दिखाए हैं यहाँ पर। देखिए, कालवाचक का वह यहाँ कभी कभी आता है, वह दो दिन बाद लौटेगा। स्थानवाचक के उदाहरण, वह वहाँ कभी मत आना और उस लड़के से दूर रहना। परिमाणवाचक के उदाहरण है, वह बहुत सोता है और माताजी थोड़ी ही चल सकी। रीतिवाचक के उदाहरण है, बारिश अचानक ही आ गई और पुस्तकालय में धीरे बोलो। प्रश्न नंबर दो, दिए गए क्रिया विशेषण शब्दों को अपने वाक्यों में प्रयोग करो। उत्तर, एक, धीरे, कार धीरे चलाओ। दो, अभी, मुझे अभी निकलना है। तीन, अचानक, वह अचानक चला गया। चार, जल्दी से, तुम जल्दी से चले जाओ। पाँच, अपने आप, वह अपने आप चली जाएगी। तो बच्चों, क्रिया विशेषण शब्द है धीरे, अभी, अचानक, जल्दी से और अपने। मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं बच्चों, इनके अलावा भी आप लिख सकते हो। अब करते हैं अगला प्रश्न। बच्चों, प्रश्न तीन, दिए गए वाक्यों में रेखांकित क्रिया विशेषण शब्दों के भेद बताइए। उत्तर देखिए, मैं वहां अचानक चला गया। अचानक रीतिवाचक। दो, गाड़ी धीरे चलाओ। धीरे रीतिवाचक। तीन, वे रात को आएंगे। रात को कालवाचक। चार, सब लोग अंदर बैठे हैं। सब लोग कहाँ बैठे हैं? अंदर, स्थानवाचक। पांच, आप कब आएंगे? कब कालवाचक। छः, ट्रेन अभी पहुंचने वाली है। अभी कालवाचक। सात, जल्दी करो वरना ट्रेन निकल जाएगी। रीतिवाचक। आठ, वह ध्यान से काम कर रहा है। ध्यान से रीतिवाचक।
तो बच्चों, मैं वहाँ अचानक चला गया, मैं मैं वहाँ कैसे चला गया? अचानक। गाड़ी धीरे चलाओ, कैसे चलाओ? धीरे, रीतिवाचक। वे कब आएँगे? रात को आएँगे तो कालवाचक। सब लोग कहाँ बैठे हैं? स्थानवाचक। आप कब आएँगे? कब? कालवाचक। ट्रेन अभी पहुँचने वाली है, यानी कब पहुँचने वाली है? कालवाचक अभी। जल्दी करो वरना ट्रेन निकल जाएगी। कैसे करो वरना ट्रेन निकल जाएगी? जल्दी, रीतिवाचक। वह ध्यान से काम कर रहा है। वह कैसे काम कर रहा है? ध्यान से, रीतिवाचक। तो बच्चों, अब हम पढ़ेंगे कुछ महत्वपूर्ण बातें। महत्वपूर्ण बातें, जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं, वे क्रिया विशेषण कहलाते हैं। क्रिया विशेषण के चार भेद हैं। स्थानवाचक, कालवाचक, रीतिवाचक, परिमाणवाचक। क्रिया विशेषण के चार भेद हैं, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण और परिमाणवाचक विशेषण। तो देखिए आगे, स्थानवाचक क्रिया विशेषण की पहचान के लिए क्रिया पर कहाँ शब्द से प्रश्न करना चाहिए। कालवाचक क्रिया विशेषण की पहचान के लिए क्रिया पर कब शब्द से प्रश्न करना चाहिए। रीतिवाचक क्रिया विशेषण की पहचान के लिए क्रिया पर कैसे शब्द से प्रश्न करना चाहिए। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण की पहचान के लिए क्रिया पर कितना शब्द से प्रश्न करना चाहिए। तो बच्चों, स्थानवाचक की पहचान के लिए हमें क्रिया पर कहाँ से प्रश्न करना चाहिए, जैसा कि मैंने बताया था, कब, कहाँ, कैसे और कितना क्रिया विशेषण है, बस इतना। यदि हम क्रिया से कहाँ लगाकर प्रश्न करेंगे तो वो होगा स्थानवाचक। कालवाचक की पहचान के लिए कब, तो अब जब हम क्रिया से कब लगाकर प्रश्न करेंगे और उत्तर मिलेगा वो होगा कालवाचक क्रिया विशेषण। उसी तरह रीतिवाचक में कैसे, यदि हम क्रिया से कैसे शब्द लगाकर प्रश्न करें और प्रश्न का उत्तर मिल जाए, उसे कहते हैं रीतिवाचक क्रिया विशेषण। चौथा है परिमाणवाचक। क्रिया पर यदि हम कितना शब्द लगाकर प्रश्न करें और प्रश्न का उत्तर मिले, उसे कहते हैं परिमाणवाचक क्रिया विशेषण।
तो बच्चों, अब बारी आती है गृह कार्य की। गृह कार्य, हिंदी व्याकरण पाठ तेरह पेज 102 के प्रश्न एक, दो व तीन पुस्तक में करो। बच्चों, हमने आज पढ़ा है अविकारी शब्द और अविकारी शब्द के दो भेद, क्रिया विशेषण और निपात। जो और भेद हैं बच्चों, पाँच भेद थे, तीन भेद और रहते हैं, वो हम पढ़ेंगे अपनी अगली वीडियो में, अगले व्याख्यान में। तो धन्यवाद बच्चों, अब हम मिलते हैं अपने अगले व्याख्यान में।